पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशिया नहा बिहार में भी मौसम खराब रहने की आशंका है पटना गया समेद आसपास के जिलों में आंधी और वज्रपात से हलकी से मध्यम दर्जे की बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है मौसम विभाग के पुर्वानुमान के मुताबिक पूरे बिहार में बुद्वार को ठनका गिरने का अलट है इस दौरान कुछ जगहों पर 30 से 40 किलोमेटर प्रती घंटा की रफ्तार से हवाई भी चलेंगी पुर्वी चमपारं, पश्शिम चमपारं और सीतामडी जिले के कुछ इलाकों में अती भारी बारिश की चेतावनी जारी हुई है गोपाल गंज, मधुबनी और सुपॉल में भी भारी बारिश का अलट है इसके अलावा मुजफरपुर, वैशाली, सिवान, सारन, शिवहर, दर्भंगा, मधुबनी और समस्तिपुर जिले में भी जमाजम बढ़साथ होने की संभावना है मौसम विभाग के पुर्वानुमान के मुताबिक पटना समेद दक्षिन बिहार के अधिकतर जिलों में मंगलवार को बादलों की आवाजा ही बनी रहेगी तेज हवाज चलने से लोगों को उमस भरी गर्मी से हलकी राहत मिलने की संभावना है कुछ जगहों पर मौसम बिगडने की वज़स से वजरपात का खत्रा बना रहेगा ऐसे में लोगों से सावधान रहने की अपील की गई है कोसी और सिमानचल शेत्र में बुदवार से बारिश संबंधी गतिविधियों में कमी आएगी दो दिन बीच में मौनसून कमजोर रहेगा इसके बाद इसके दक्षिन बिहार की ओर शिफ्ट होने का अनुमान है 29 जून से पटना, गया, कैमूर, रोतास, और अंगाबाद, भोजपुर, नवादा, जमुई, भागलपुर, वेगुसराय समेट आसकास के जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है मौसम विभाग के मताबिक उत्तर बिहार में बुदवार को मौनसून महरबान रहेगा ब्योरो रिपोर्ट, सिटी पोस्ट लाइव